नमस्कार बच्चों, मैं आपकी कक्षा पाँच हिंदी की शिक्षिका कुसुम और मैं आपको आज हिंदी साहित्य में गिरिधर की कुंडलियाँ के बारे में पढ़ाऊंगी। गिरिधर कवि राय अपनी कुंडलियों में कहते हैं, बिना विचारे जो करे सो पाछे पछताए, काम बिगारे आपनो जग में होत हंसाए, जग में होत हंसाए, चित्त में चैन न पावे, खान पान सम्मान राग रंग मन ही न भावे। कह गिरिधर कवि राय दुख कछु टरत न टारे, खटकत है जिय माही कियो जो बिना विचारे। संदर्भ, प्रस्तुत कुंडली कविवर गिरिधर द्वारा रचित गिरिधर की कुंडलियां से ली गई है। प्रसंग, इस छंद में कवि कहता है कि मनुष्य को बिना सोचे समझे कोई काम नहीं करना चाहिए। व्याख्या, गिरिधर कवि जी कहते हैं कि बिना सोच और विचार के जो कोई भी व्यक्ति काम करता है वह बाद में पछताता है। ऐसा करने से एक तो उसका काम बिगड़ जाता है, दूसरे संसार में उसकी हंसी होती है, अर्थात सब लोग उसका मजाक उड़ाते हैं। संसार में हंसी होने के साथ ही साथ उसके स्वयं के मन में शांति नहीं रहती है, वह परेशान हो जाता है। खाना पीना, सम्मान, राग रंग आदि कोई भी का बात उसे अच्छी नहीं लगती है। गिरिधर कवि जी कहते हैं कि इससे उत्पन्न दुख टालने पर भी नहीं टलता है, अर्थात भगाने पर भी भागता नहीं है, और सदा ही यह बात मन में खटकती रहती है कि बिना सोच विचार के करने से मुझे यह मुसीबत झेलनी पड़ रही है। दूसरा दोहा है, दौलत पाए न कीजिए सपने में अभिमान, चंचल जल दिन चारी को ठाऊ न रहत निदान, ठाऊ न रहत निदान, जियत जग में यश लीजै, मीठे वचन सुनाए, विनय सभी की कीजै। कह गिरिधर कवि राय, अरे यह सब घट दौलत, पाहुन निशिदिन चारी, राहत सभी के दौलत। इसका व्याख्या है, कवि कहते हैं कि किसी भी मनुष्य को धन दौलत पा लेने पर सपने में भी अभिमान नहीं करना चाहिए। यह धन तो बड़ा चंचल और अस्थिर है, कभी एक स्थान पर टिका नहीं रहता। धन चिरस्थायी नहीं होता, इसलिए मनुष्य को जीवन में यश प्राप्त करना चाहिए, सबके साथ मीठा बोलना चाहिए, सबके साथ विनम्रता का व्यवहार करना चाहिए। गिरिधर कहते हैं कि अरे कम क्यों तोलता है, यह दौलत मेहमान की तरह है जो किसी के घर में कुछ दिन रात ही रहती है, अतः धन दौलत पर अभिमान नहीं करना चाहिए। धन्यवाद बच्चों।